हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है Apna Study Lecture YouTube channel में। तो दोस्तों एक बार फिर हाजिर हम आपके साथ एक नए और बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर, यानी फ्रेंड्स आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं Ration Card के बारे में। आम जनता की बात करता हूं तो अमूमन बहुत सारे लोगों के पास Ration Card होगा, लेकिन इस Ration Card के क्या मायने होते हैं, ये कितने प्रकार का होता है, अगर पीले रंग का कार्ड है तो उसका क्या मतलब होता है, वहीं नीले रंग का है तो उसका क्या मतलब होता है, साथ ही साथ अगर आपका गुलाबी कार्ड है तो उसका क्या मतलब होता है, साथ ही अगर बात करें एपीएल कार्ड क्या होता है, बीपीएल कार्ड क्या होता है, AAY कार्ड क्या होता है, इन सब का मतलब आज इस वीडियो में आपको पूरे समझाने वाले हैं। अगर आप ये वीडियो देखते हैं तो Ration Card आपके पास है तो उसका मतलब भी आप समझ पाएंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करता हूं सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे। तो फ्रेंड्स आइए चलते हैं, देखते हैं Ration Card की हिस्ट्री के बारे में बात करेंगे। तो इसकी शुरुआत की जाती है 1940 ईस्वी में, यानी बंगाल में भुखमरी की ऐसी स्थिति आ जाती है जहां पे दो वक्त की रोटी के लिए लोग हाहाकार मच जाता है और लोग मरने लगते हैं। उसी दौरान बंगाल के नवाब के द्वारा 1940 ईस्वी में जो कि वहाँ पे इसकी शुरुआत की जाती है Ration Card की। जस्ट अगर इसके आगे की बात करता हूं तो द्वितीय विश्व युद्ध स्टार्ट होता है 1945 में और वहां पर भी लोगों में त्राहिमाम मच जाता है, आ, क्योंकि युद्ध के दौरान बहुत सारे आ, देश, बहुत सारे आ, वहां की जनता भुखमरी के कगार पे आ जाती है, क्योंकि उस समय ना तो उनके पास कोई ऐसी सुविधा थी जिससे कि आ, कोई आ, व्यापार कर सके या जो कि अगर किसी प्रकार का काम भी कर रहा है तो वहाँ पे ठप हो गया था, जिसके दौरान लोगों में अफरा तफरी मच गई थी दो वक्त की रोटी के लिए। तो उसी दौरान Ration Card की फिर से स्टार्ट की जाती है और इसका प्रॉपर जो अगर हम बात करें, इसकी शुरुआत जो प्रत्येक राज्य की सरकार करती है, जो कि ये आ, बात करें तो ये केंद्र सरकार के थ्रू यानी राज्य को ऑर्डर दिए गए हैं कि यहाँ पे आप Ration Card की व्यवस्था कराएं और इसके तहत लोगों को राशन मुहैया कराएं। तो ये प्रॉपर तरह से अगर बात की जाए तो 1960 ईस्वी में इसकी शुरुआत की जाती है। भारत के आज़ादी के बाद ये व्यवस्था कराई जाती है और यहाँ पर लोगों को राशन मुहैया कराया जाता है। तो अब बात करेंगे Ration Card कितने प्रकार का होता है। तो Ration Card की अगर मैं बात करूं तो मुख्यतः तीन प्रकार के आप कह सकते हैं। एक होता है आपका एपीएल, एक होता है बीपीएल, एक होता है AAY। एपीएल का मतलब हो गया आपका एबो पॉवर्टी लाइन, यानी गरीबी रेखा से ऊपर रहने वाले लोगों को जो कि एपीएल कार्ड प्रोवाइड कराया जाता है। अब गरीबी रेखा के ऊपर का मतलब आप समझ सकते हैं, जिन व्यक्तियों के पास यानी दस हज़ार रुपये प्रति मंथ अगर उनकी इनकम है तो उन्हें एपीएल की कैटेगरी में रखा जाता है। यानी आप समझ गए होंगे कि एपीएल का मतलब क्या हो गया, जिनकी आय जो है दस हज़ार रुपये पर माह अगर है, अगर कमा ले रहे हैं तो वो एपीएल के अंतर्गत आते हैं। और बीपीएल का मतलब होता है बिलो पॉवर्टी लाइन, यानी गरीबी रेखा से नीचे। यानी इस तरह से कैटेगराइज किया गया है कि अगर एक बाउंड्री लाइन बनाई गई है और इस बाउंड्री लाइन के ऊपर एपीएल, कार्ड धारक होंगे और उसके नीचे होंगे आपका बीपीएल कार्ड धारक। ठीक है, एपीएल का मतलब एबो यानी गरीबी रेखा से ऊपर, और इस लाइन के नीचे यानी बिलो पॉवर्टी लाइन यानी गरीबी रेखा, ये कौन सी रेखा है? गरीबी रेखा है। ये गरीबी रेखा से ऊपर, एक गरीबी रेखा से नीचे। अब इस रेखा के नीचे भी यानी गरीबी रेखा के भी नीचे एक रेखा है जिसे हम कहेंगे AAY, यानी इसको हम कहेंगे अंत्योदय अन्न योजना, यानी उन लोगों को दिया जाता है जो गरीबी रेखा से भी नीचे हैं, यानी ऐसे लोग जो जिनकी रोटी रोजी का कमाई का कोई निश्चित ठिकाना नहीं है, यानी उनके पास ऐसा कोई काम नहीं है कि आज उन्हें काम मिलेगा कि नहीं मिलेगा, कल उनके पास खाने के लिए मिलेगा कि नहीं मिलेगा। उन लोगों को दिया गया है AAY ration card, जो कि अंत्योदय अन्न योजना के अंतर्गत आता है। इसमें इनको 35 किलो पर मंथ यानी 35 किलो पर मंथ सरकार के द्वारा मुहैया कराया जाता है। अब इसमें कुछ उच्च जो कि राशन कार्ड की, राशन की दुकानें भी हैं जिन्हें सब्सिडी के थ्रू इनको प्रोवाइड कराया जाता है। और वहीं पर अगर बीपीएल की बात की जाए तो बीपीएल के लोगों को यहाँ पे 20 किलो यानी पर यूनिट की अगर बात की जाए तो पर यूनिट 5 किलो प्रोवाइड करा रही है सरकार। जैसे कि जब से कोरोना लगा हुआ है, लॉकडाउन लगा था, उस समय सरकार दो तरीके आपको प्रोवाइड कर रही थी। अन्य एक प्रकार से ये कर रही थी कि जिसमें वो फ्री राशन कार्ड राशन दे रही थी सरकार के थ्रू, जिसमें आपने बहुत सारा लाभ भी उठाया होगा। उसमें आपको रिफाइंड भी दिया जाता था, तेल दिया जाता था, चना दिया जाता था, नमक दिया जाता था, वहीं आपका चावल गेहूं यानी पूरी व्यवस्था की गई थी सरकार के द्वारा। तो ये आपको जो कि बीपीएल के अंतर्गत अगर आप आते हैं तो वहाँ पे 20 किलो मिनिमम और एपीएल के अंतर्गत आते हैं तो आपको 15 किलो जो कि आपको प्रोवाइड कराया जाएगा, बशर्ते 5 किलो पर यूनिट ये आपको गवर्नमेंट अभी प्रोवाइड कर रही है। और ये की योजना ये भी लाई है कि one nation one ration card, यानी अगर आपके पास एक राशन कार्ड है, आपके परिवार के सदस्यों का नाम उसमें जुड़ा है, तो आप कहीं भी भारत में जाकर जहां भी रह रहे हैं वहां से राशन ले सकते हैं। चाहे आप यूपी के हैं, अगर आप दिल्ली में रह रहे हैं तो वहाँ पे राशन ले सकते हैं, अगर आप दिल्ली के हैं तो आप हरियाणा में रह रहे हैं वहाँ भी राशन ले सकते हैं। यानी आपको फिंगर के थ्रू आपको राशन प्रोवाइड कराया जा रहा है, तो एक कार्ड के थ्रू आप पूरे भारत में कहीं भी आप राशन ले सकते हैं। तो आप समझ गए होंगे कि जो लोग दो वक्त की रोटी का भी हिसाब नहीं लगा पाए रहे थे, उस सरकारी इस योजना के थ्रू आपको जो कि अन्य योजना प्रोवाइड कर रही है। तो अब यहाँ पे बात करते हैं कलर का, यानी जो राशन कार्ड होते हैं उनका कलर क्या-क्या होता है। तो मुख्यतः अगर मैं बात करूँ, चार प्रकार के कलर होते हैं यानी राशन कार्ड का। एक होता है आपका नीला, एक होता है आपका पीला, एक होता है गुलाबी, एक होता है सफ़ेद। अब नीला, पीला, हरा, सफ़ेद, इनका मतलब क्या होता है यहाँ से समझेंगे कि जो एबो यानी जो कि एपीएल कार्ड धारक हैं, जो कि एबो पॉवर्टी लाइन यानी गरीबी रेखा से ऊपर हैं, उनको नीला और हरा रंग का जो कि कलर का आपका आपका Ration Card प्रोवाइड करा जाता है। जैसे कि मैं बात करूं, ये हर एक राज्य के लिए ऐसा रूल नहीं है, कहीं कहीं कुछ और भी है, तो आपने यहाँ भी पता कर सकते हैं। ये जो कि मैं बात कर रहा हूँ अभी यूपी के लिए, तो यहाँ पे आपके लिए भी आप अपने यहाँ पे स्टेट से देख सकते हैं। तो नीला का मतलब हो गया जिनके पास जो कि दो सिलेंडर है, अगर उनका पास गैस सिलेंडर के सब्सिडी वाले दो सिलेंडर है तो उन्हें नीला कार्ड दिया जाता है। अगर एक सिलेंडर है उनका आपके पास तो आपको हरा जो कि Ration Card दिया जाता है। अब बीपीएल के अंतर्गत जो आते हैं, बिलो पॉवर्टी लाइन के अंतर्गत, उन्हें पीला Ration Card प्रोवाइड किया जाता है, जिनमें बीस किलो तक आपको मिलता है। लेकिन अगर पाँच किलो पर यूनिट के हिसाब से अगर देखा जाए तो सदस्यों की संख्या अगर ज़्यादा है तो वहाँ पे ये वैल्यू बढ़ भी सकती है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। और यह है अंत्योदय अन्न योजना, यानी इसके अंतर्गत गुलाबी कार्ड होगा, तो इसमें आप किस तरह से पैंतीस किलो और उसके थ्रू आपको चीनी और आपका केरोसिन तेल, साथ ही साथ नमक और कुछ और सामग्रियाँ इसके अंतर्गत आती हैं, तो वो भी आपको प्रोवाइड कराई जाती हैं। तो आशा करते हैं ये सारी चीज़ें आपके समझ में आ गई होंगी। A P L, B P L, A A Y क्या हैं, इनका मतलब क्या है, Ration Card की शुरुआत कब से होती है और Ration Card के क्या-क्या मायने होते हैं। अब यहाँ पे एक मुख्य बात यह भी है कि इसका इस्तेमाल जो किया जाता है ये आपके आइडेंटिटी के लिए भी किया जाता है, यानी आपके अस्थायी पता को भी ये इंगित करता है। इसका इस्तेमाल राशन तो लेने में ही किया जाता है, लेकिन आपको ये, आपको ये भी बताता है कि आपका जो कि एक आइडेंटिटी के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है। तो फ्रेंड्स, ये सारा कुछ आप समझ गए होंगे। अगर इसके अलावा भी आपके मन में कोई प्रश्न है जिसे आप जानना चाहते हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं, उस पर मैं आपको वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा। वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। नमस्कार।